दोस्तो आज की वीडियो में डिसकस करूंगे बायर के इथरेल के बारे में कौन-कौन सी क्रोप में आप इसको यूज में ले सकते हैं अगर आप बागवानी करते हैं तो कौन-कौन से प्लांट्स में इसको यूज में लेना चाहिए कब इसका यूज करना चाहिए परफेक्ट टाइमिंग क्या होती है परफेक्ट डोज क्या होता है प्राइस क्या है उसके साथ इसको यूज करते समय कौन-कौन सी सावधानियों को ध्यान में रखना चाहिए संपूर्ण जानका रिकवर करूंगी तो वीडियो के अंट तक जरूर बने रहें नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अनिता सिंग आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल इंडियान और्गनिक जर्नी दोस्तों वीडियो शुरूर औरने से पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारे सारे लेटेस्ट सब्डेट आप तक फटापर पाउंचते रहें बाएर के इत्रेल के कैमिकल कंपोजिशन की बात की जाए तो इसमें आता है इतिफॉन 49% SL4 में आता है और इसके मोड़ो फेक्शन होता है सिस्टेमिक प्लांट क्रोथ ये रेगुलेटर होता है जो पोदे के टीशू में पै हो जाता है जिससे फसलों और पोदों में ज्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है अब दोस्तों कि इत्रेल का यूज क्यों करना चाहिए फसलों या पोदों में क्या इसके बेनिफिट्स देखने को मिलते हैं क्या क्या फाइदे होते हैं तो सबसे ज़्यादा इस एक ब्रांच पर flower आये और शैम कॉआंटिटी में इकॉल क्उआटिटी में flower आए उसके लिए इसका इस्तेमाल कियाजाते है उसका स्प्रे करते हैं जिसे कि सारी पत्यां गिर जाती हैं ड्रोप हो जाती हैं और नई पतियां नया फुटाव होता है जिसे ज़्यादा मात्रा में फ्लोवर्स आते हैं। कलर इंप्रॊव के लिए भी इसका इस्तिमल करते हैं जैसे टमाटर वगरे में कि अगर प्रोपर जो रैड कलर होता है वो कलर नहीं आ रहा रहा है तो कुछ हलकी डोज लेकर इसका इसका इस्तिमल करते हैं। से कि जो प्रोपर कलर होता है फ्रूट का वो कलर इससे आता है फलों को पकाने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं आम में वेकल पिक फलन तोडने के लिए भी इसका इस्तेमाल करते हैं कौन-कौन सी फसलों में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं तो आम, अनार, अंगूर, तमाट कोफी गना कपास रबर पाइनेपल में भी इसका इस्तिमाल कर सकते हैं प्राइस की बात की जाए तो एक लिटर की बोटल पर एम आर पी है पची सो दस रुपए और मार्केट में अविलेबल हो जाती है लग बैक दो हजार से बाइस सो किसम थी और इसकी परफेक्ट डोज की इंपोर्टेंट होती है इथरेल की यूज करने से पहले जरूर ध्यान देना चाहिए कोई भी बाहर लेने से पहले इसका इसका इस्तेमाल करते हैं जिससे की ज़्यादा मातरा में फ्लोवर आएं और जो पुरानी पत्तियां वो सारी ड्रोप हो जाएं और नए पत्तियां नए फुटा वो नए जादा मातरा में फ्लोवर्स जादा हैं उसके लिए अगर आप इसको इसको मिकस करके स्प्रेख करेंगे लेकिन दोस्तों अगर आप मेचियोरिटी स्टेज में यूज करते हैं इसका किसी भी फचल में जैसे टमाटर में प्रोपर कलर नहीं आ रहा है रेड कलर के लिए कि प्रोपर रेड कलर आया या किसी भी फसल में या अन्य कोई प्लांट्स पर यूज करते हैं तो फिर इसकी डोज बहुत ही कम लेनी है आपको नहीं तो आपको साइड इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं तो मैचुरिटी स्टेज में किसान यूज करते हैं तो पूरी पिछे की पूरी मेहनत किसान की खराब हो सकते हैं फसल खराब भी हो सकती है इसलिए मैचुरिटी स्टेज में आप सोस समझ के ही इसका इस्तिमाल करें लेकिन अगर आप अनार के प्लांट्स में इस्तिमाल कर रहे हैं या लीफ फोल के लिए इस्तिमाल कर रहे हैं तो दो अमल पर लिटर के साफ़ गोल तयार करके स्प्रे करें परफेक्ट डोज होती है कॉम्बिनेशन की बात की जाए तो अकोडिंग टू कमपने इसके साथ में और कुछ भी मिक्स नहीं करना चाहिए केवल इसी का आप इस्तिमाल करें तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा इसके स्प्रे करने के तुरंट बाद में अगर बारिश आ जाती है तो फिर इसका पूरा रिजल्ट आपको देखने को नहीं मिलेगा इसलिए इसी अकोडिंग आप अपने स्प्रे का शिडूल बनाएं ताकि बारिश नहीं आए और पूरा रिजल्ट इसका आपकी फसलों में या प्लांस पे देखने को मिले जानकर ये अच्छे लगी है वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें जादा से जादा किसान दोस्तों तक शेयर जरूर करें धन्यवाद